Hello my dear friends, Anoop study zone में आपका स्वागत है। पिछले क्लासेस में हम लोगों ने देखा था पर्यावरण परिवार से रिलेटेड जो भी टॉपिक्स थे उससे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी हम लोग सॉल्व कर चुके हैं। यदि आप लोग उस क्लास तक नहीं पहुंच पाए तो आप जाएंगे, चैनल में प्लेलिस्ट बना हुआ है, वहां से देख सकते हैं। आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं भोजन, मानव शरीर, स्वास्थ्य एवं स्वच्छता से रिलेटेड टॉपिक्स हैं जो उनको आज हम लोग कवर करेंगे। इसके बाद हम लोग इससे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं क्वेश्चंस को भी सॉल्व कर लेंगे। चलिए तो बिना देर किए हुए हम लोग आते हैं अपने पहले टॉपिक पे। तो सबसे पहला हमारा टॉपिक है जंतुओं और उनके खाद्य पदार्थ पर जो वर्गीकरण किया गया है, खाद्य पदार्थ और उनके स्रोत क्या हैं, उन पर सबसे पहले हम लोग ध्यान देते हैं। तो सबसे पहले जो जीवों की श्रेणी है, ठीक है, जीवों की श्रेणी में आपको उदाहरण सहित आपको बताना जाए बताया जाएगा कि कौन कौन सी भोजन सामग्री आएगी या उसमें प्रमुख जीव कौन कौन से आते हैं, ठीक है। जैसा कि आप सभी लोगों को पता होगा शाकाहारी क्या होता है। शाकाहारी क्या होता है, जैसे जो जो जानवर या फिर जो कोई भी जीवित पदार्थ केवल पौधे पर या पौधे खाते हैं या पौधे से उत्पाद जैसे फल हो गया, फूल हो गया, वो खाकर जीवित रहते हैं, वो क्या कहलाते हैं, शाकाहारी का शाकाहारी कहलाते हैं। आपके प्रमुख जीव कौन कौन से हैं, गाय हो गई, बकरी। गाय और बकरी को आप लोग कभी भी मांस, मछली, मीट ये सब खाते हुए नहीं देखेंगे, तो वो क्या होते हैं, वो होते हैं शाकाहारी, ठीक है। इसके बाद है आपका मांसाहारी। तो मांसाहारी में क्या होता है, मांसाहारी में ऐसे जानवर आते हैं जो कि आपके मांस खाते हैं, ठीक है, मांस खाते हैं इन द सेंस कि आपका जैसे जंगली जानवर हो गए, शेर हो गए, बाघ हो गए, भालू हो गए, तो ये सब क्या करते हैं, ये अपना मांस पे डिपेंडेंट होता है, ये सभी क्या करते हैं, मांस खाते हैं। इसके बाद आता है आपका तीसरा है सर्वाहारी। सर्वाहारी ऐसे जानवर होते हैं वो दोनों खाते हैं, आपका ये पौधे और पौधे से उत्पन्न उत्पाद भी खाते हैं, जैसे फल फूल जो भी चीज़ें होती हैं। उसके बाद जानवर भी खाते हैं, मांस भी खाते हैं। जैसे आप बिल्ली को देख लीजिए, बिल्ली क्या करती है, दूध भी पी जाती है, सब्जी आपका रहता है रोटी भी खा जाती है, और क्या करती है, चूहे भी खाती है। तो बिल्ली क्या है, सर्वाहारी है। और भी है जैसे कौवा है, कौवा रोटी भी खाता है, कौवा जो नीचे जानवर होते हैं, छोटे छोटे कीटाणु होते हैं, उनको भी खाता है। भालू है, जैसे भालू आपका क्या है, भालू आपका कुछ पौधे भी खाता है और क्या करता है, यह जंगली जानवरों को भी खाता है। तो ऐसे जो भी जानवर होते हैं उन्हें क्या कहते हैं, सर्वाहारी कहते हैं। इसके बाद है परजीवी। तो परजीवी क्या होता है, परजीवी ऐसे होते हैं जो अन्य जीवों को पचा लेते हैं, ठीक है, जैसे आपका फीता कृमि हो गया, जू हो गया। परजीवी क्या होते हैं, एक ये दूसरे जीव पर डिपेंड होते हैं, वो उसी जीव पे होकर के उसी जीव का खाते हैं। जिस पर जैसे आप कोई एग्जांपल अगर जू का दें तो जू क्या है, अगर आप इंसान न हो या जानवर न हो तो जू जीवित रह सकते हैं, नहीं रह सकते हैं, क्योंकि उनको बना बनाया भोजन चाहिए होता है और दूसरे जीव का जो बना बनाया भोजन खाते हैं उन्हें क्या कहते हैं, परजीवी कहते हैं, ठीक है। चलिए इसके बाद है मृतजीवी। मृतजीवी क्या होते हैं, मृत व अपघटित पदार्थ, जैविक पदार्थ जो होते हैं, जैसे आपका आ, हो गया बैक्टीरिया हो गया, तो बैक्टीरिया क्या करता है, जो भी जीवित पदार्थ होते हैं मर जाते हैं, वो क्या करता है, डीके में काम करता है, ठीक है। तो ये कैसे होते हैं, ये बैक्टीरिया होते हैं, उनको वहीं से उनका भोजन मिलता है, ठीक। चलिए इसके बाद है पौधों के विभिन्न भागों से प्राप्त होने वाला भोजन, कि किस पौधे के भाग से कौन सा हमें सामग्री प्राप्त होता है। से फल हमें कहाँ से प्राप्त होता है? किसी भी पौधे में अगर आप फल देखेंगे तो फल में क्या आता है? आम, केला, संतरा, ये सब क्या है? फल हैं। बीज देखिए, अब भोजन पदार्थ में बीज क्या क्या हो सकता है? देखिए गेहूं जो होता है, गेहूं आपका वही गेहूं बोया जाता है, वही उत्पाद भी होता है, तो गेहूं क्या होता है? बीज होता है। चावल हो गया, मक्का हो गया, तो ये सब क्या है? ये बीज है जो हम लोग खाने के लिए उपयोग करते हैं या फिर खाद्य सामग्री के रूप में प्रयोग करते हैं, ठीक है। इसके बाद जड़ हो गया, जड़ में आप देखेंगे गाजर, चुकंदर, मूली, उसके बाद आलू हो गया, ये सब क्या होते हैं? ये लोग जड़ होते हैं, ठीक है। ये जड़ में पैदा, जमीन के अंदर पैदा होते हैं और इनको क्या करते हैं हम लोग? भोजन सामग्री के रूप में ग्रहण करते हैं। इसके बाद पत्तियां हो गई, पत्तियां में देखिए आप सरसों की पत्ती हो गई, पालक हो गया, मेथी हो गया, इसके बाद धनिया हो गया, ये सब हम लोग क्या करते हैं? ये सब हम लोग पत्तियां जो होती हैं, पत्तियों को खाद्य सामग्री के रूप में प्रयोग करते हैं। कुछ ऐसे भी पौधे होते हैं जिनका तना भी हम लोग खाद्य सामग्री के रूप में प्रयोग करते हैं, जैसे गन्ना हो गया आपका, प्याज हो गया, आलू हो गया, ठीक है। तो इनका प्रयोग हम किस प्रकार से करते हैं? इनका प्रयोग हम तने के रूप में करते हैं, ठीक है। इनका जो तना होता है वो तना हम लोग अपना खाद्य सामग्री में उपयोग करते हैं, ठीक है। चलिए इसके बाद हम लोग देखेंगे मानव तंत्रों की आवश्यकता खनिज तत्वों की तालिका, ठीक है। हमारे मानव शरीर में कौन से खनिज तत्व पाए जाते हैं, उनका स्रोत क्या है और उनकी दैनिक आवश्यकता क्या है, अगर उनकी कमी हो जाए तो उससे क्या प्रभाव पड़ने वाला है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहला हमारा कैल्शियम, ठीक है। कैल्शियम हमें कैसे मिलता है? कैल्शियम हमें मिल सकता है दूध और पनीर से हमें कैल्शियम मिलता है। कैल्शियम का काम क्या है, उसका महत्व क्या है? कैल्शियम देखिए दांतों और हड्डियों की रचना में काम आता है। जो हमारे दांत हैं, जो भी हमारी हड्डियां हैं, उसमें 99% कैल्शियम पाया जाता है। क्या पाया जाता है? 99% कैल्शियम पाया जाता है। अगर आपके अंदर कैल्शियम की कमी होती है तो क्या होगा? दांत व हड्डियों में दुर्बलता हो जाएगी, या फिर जो आपका हड्डियां हैं, हड्डियां आपकी कमज़ोर पड़ने लगेंगी, ठीक है। दांत भी आपका कमज़ोर हो जाएगा, टूटना शुरू हो जाएगा। इसके बाद दूसरा जो खनिज तत्व है आपका फास्फोरस। अब फास्फोरस आपका किससे किससे मिलकर बना है? दूध से, मांस, अनाज, ठीक है। फास्फोरस आपको किससे मिलेगा? दूध से फास्फोरस मिलेगा, मांस से भी मिलेगा और अनाज से मिलेगा। अब फास्फोरस का हमारे दैनिक जीवन में यानी डेली हमारा क्या यूज है? यह अम्ल क्षार को संतुलित करता है। आपका भोजन जो पकता है अम्ल क्षार की वजह से ही पकता है, तो अम्ल और क्षार दोनों को संतुलन करना इसका किसका काम होता है? फास्फोरस का काम होता है। और इसके कमी से क्या होता है? शरीर की वृद्धि रुक जाती है। क्या होती है? अगर आपके अंदर फास्फोरस की कमी हो जाती है तो आपके शरीर की वृद्धि रुक जाती है। देखिए जो ये टॉपिक है मानव तंत्रों की आवश्यकता खनिज तत्वों की तालिका, ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इससे कई प्रश्न बने हुए हैं, ठीक है। अभी जब आपसे प्रश्न हम कराएंगे तो आपको बता भी देंगे कि कौन से प्रश्न किस साल पूछे गए हैं, ठीक है। तो इससे आपको आइडिया लगेगा कि इस CHAPTER का, इस टॉपिक का इंपॉर्टेंस क्या है, ठीक है। चलिए इसके बाद है पोटेशियम। पोटेशियम का स्रोत क्या है? दूध है, अनाज है, ठीक है।
ये क्या करता है, ये भी आपका अम्ल क्षार का संतुलन करता है। अगर इसकी कमी होती है तो आपको पेशियों में दुर्बलता हो सकती है। क्या हो सकता है, पेशियों में दुर्बलता। इसके बाद है आपका क्लोरीन। क्लोरीन क्या होता है, खाने वाले नमक, ठीक है। क्लोरीन का स्रोत क्या है, क्लोरीन आपको खाने वाले नमक से मिलता है। और इसकी दैनिक आवश्यकता क्या होती है, जठर रस की घटक होता है। क्या होता है, यह जठर रस की घटक होता है। अगर आपके अंदर क्लोरीन की कमी हो जाती है तो क्लोरीन की कमी आपको भूख की कमी, यानी आपको भूख नहीं लगेगा, ठीक है। इसके बाद क्या है, इसके बाद आपका आ जाता है सोडियम। सोडियम क्या होता है, खाने वाला नमक। खाने वाला नमक किसका स्रोत है, स्रोत आपको अगर सोडियम मिलेगा तो आपको कहाँ से मिलेगा, नमक से मिलेगा, ठीक है। इसका दैनिक आवश्यकता या महत्व क्या है, इसका जल संतुलन बनाए रखता है। जो सोडियम होता है आपके बॉडी में क्या करता है, जल का संतुलन बनाए रखता है। अगर आपको सोडियम की कमी हो जाए, ठीक है, सोडियम की कमी हो जाए तो क्या होगा, आपका उच्च रक्तचाप हो जाएगा, भूख की कमी हो जाएगी, मतलब आपको भूख नहीं लगेगा, आपका जो ब्लड प्रेशर है, ब्लड प्रेशर आपका बढ़ जाएगा, ठीक है। तो ये आपका सोडियम की कमी के कारण होता है। देखेंगे जिसको भी ब्लड प्रेशर जिसका हाई हो जाता है उसको क्या करते हैं, या जिसका लो हो जाता, जिसका लो हो जाता है उसे नमक का घोल दिया जाता है ताकि उनके शरीर में क्या हो, सोडियम बढ़ जाए और उसके हिसाब से जल संतुलन बना रहे, ठीक है। चलिए इसके बाद है आपका खनिज तत्व आयोडीन। अब आयोडीन के स्रोत कौन कौन से हैं, देखिए दूध, पनीर, आयोडीन युक्त नमक, ये किसके स्रोत हैं आपके आयोडीन के। आयोडीन का आपका काम क्या होता है, ये थायरॉक्सिन हार्मोन का महत्वपूर्ण घटक होता है। जो थायरॉक्सिन हार्मोन का आपका सिक्रीशन होता है यह आपका आयोडीन के कारण ही होता है। अगर आपके अंदर आयोडीन की कमी होती है तो कौन से रोग आपको हो सकते हैं, आपको घेंघा रोग हो सकता है, ठीक है, जड़ मानवता हो सकता है। तो आपका आयोडीन की कमी की वजह से ये दोनों रोग के कम रोग हो सकते हैं, ठीक है। इसके बाद जो खनिज तत्व तो कोबाल्ट पाया जाता है। कोबाल्ट अब किससे पाया जाता है, कोबाल्ट देखिए दूध, पनीर और मांस, ठीक है, किससे पाया जाता है, दूध, पनीर और मांस से आपका क्या पाया जाता है, कोबाल्ट पाया जाता है। कोबाल्ट का यूज क्या होता है या दैनिक आवश्यकता क्या होती है, विटामिन बी ट्वेल्व का महत्वपूर्ण घटक होता है। ये हमें क्या देता है, विटामिन बी ट्वेल्व देता है, ठीक है। इसके बाद है आपका, इसकी अगर आपके अंदर कोबाल्ट की कमी हो जाती है तो कोबाल्ट की कमी से आपको कौन रोग हो सकता है, आपको रक्त क्षीणता हो सकता है, ठीक है। इसके बाद देखिए अगला जो हमारा खनिज तत्व है क्रोमियम। यदि आपको क्रोमियम किससे मिल सकता है, क्रोमियम आपको यीस्ट से मिलेगा या फिर कोई भी समुद्री भोजन है तो समुद्री भोजन से भी आपको क्रोमियम मिलेगा। अगर आप मांस खाते हैं मांस से आपको मिलेगा। कुछ सब्जियां जो हैं, कुछ सिलेक्टेड सब्जियां हैं उनसे भी आपको क्रोमियम मिल जाता है। अब क्रोमियम की हमारे बॉडी में या हमारे शरीर में आवश्यकता क्या है, क्रोमियम क्या करता है, आपके ग्लूकोज होता है जो ना, ग्लूकोज तथा अपचयी उपापचय में महत्वपूर्ण योगदान देता है, ठीक है। अगर आपके अंदर क्रोमियम की कमी हो जाए तो क्रोमियम की कमी से आपके अंदर क्या प्रभाव पड़ेगा, ग्लूकोज का जो उपापचय तथा ऊर्जा उत्पादन का है उसमें गड़बड़ी होने लगेगी, ठीक है। जो आपका ऊर्जा उत्पादन होता है जिससे आपको एनर्जी मिलती है उसमें आपका गड़बड़ी हो जाएगा।
इसके बाद है मैग्नीशियम। मैग्नीशियम से मैग्नीशियम का स्रोत क्या है? मैग्नीशियम आपको कहाँ से मिलता है? हरी सब्जियों से मिलता है। कहाँ से मिलता है? हरी सब्जियों से। आपका यूज क्या है? आपके बॉडी में मैग्नीशियम का यूज क्या है? इसमें ग्लाइकोलाइसिस तथा एटीपी पर आश्रित कई उपापचयी या प्रतिक्रियाओं के एंजाइमों का यह सहघटक होता है। अगर आपको मैग्नीशियम की कमी होती है तो मैग्नीशियम की कमी से तंत्रिका तंत्र की कार्य की प्रभावित होती है, ठीक है। इसके बाद है आपका लौह। लौह आपको कहाँ से मिलता है? मांस, अंडे, फलियां या फिर अनाज या हरी सब्जियों से आपको लौह मिलता है। और लौह का आपका दैनिक आवश्यकता क्या होता है? लौह आपके हीमोग्लोबिन तथा साइटोक्रोम एंजाइमों का एक महत्वपूर्ण घटक है। अगर आपके अंदर लौह की कमी होती है तो इससे क्या होता है? हीमोग्लोबिन की कमी में रक्त क्षीणता या फिर आपको दुर्बलता हो सकती है, ठीक है। इसके बाद आप, आपका अगला है फ्लोरीन। फ्लोरीन का आपका स्रोत क्या है? पीने वाला जल। आपको फ्लोरीन पीने वाले जल से मिलता है, चाय से मिलता है और समुद्री भोजन से आपको क्या मिलता है? फ्लोरीन मिलता है। अब फ्लोरीन की आपके बॉडी में, आपके शरीर में आवश्यकता क्या होती है? ये आपके हड्डियों और दांतों की सुरक्षा करता है। क्या करता है? आपके हड्डियों और दांतों की सुरक्षा करता है उसकी ऊपरी लेयर में, ठीक है। इसके बाद अगर आपके अंदर फ्लोरीन की कमी हो जाती है तो कमी से आपके अंदर क्या प्रभाव, आपके शरीर पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो इस पे आपके शरीर पर क्या होगा? दांतों की दुर्बलता हो जाएगी, मतलब दांत आपके कमजोर हो जाएंगे। अधिक से फ्लोरोसिस रोग जिसमें दांत चितकबरे हो जाते हैं, आपको फ्लोरोसिस नामक रोग हो सकता है जिसमें क्या होते हैं? दांत आपके चितकबरे हो जाते हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए, इसके बाद जो हमारा खनिज तत्व है जिंक। जिंक आप, जिंक आपको कहाँ से मिल सकता है? जिंक आप अनाज, दूध, अंडे, मांस या फिर समुद्री भोजन करते हैं तो इनसे आपको जिंक की प्राप्ति होती है। अब आपके जिंक से आपके दैनिक जीवन में क्या महत्व है? तो जिंक जो होता है, जिंक जल का अपघटन अर्थात पाचन एंजाइमों सहित लगभग 80 एंजाइमों का सहघटक होता है, ठीक है। अगर आपके अंदर जिंक की कमी हो जाती है तो जिंक की कमी से आपको कुंठित वृद्धि, रक्त क्षीणता या फिर खुरदुरी त्वचा का आपको रोग हो सकता है, ठीक है। इसके बाद आपका जो खनिज तत्व आपके शरीर में पाया जाता है तांबा। तांबा आपको कहाँ से मिलता है? तांबा आपको मांस से मिलता है, मेवा से मिलता है, फलियां हैं जो हरी सब्जियां हैं उनसे आपको क्या मिलता है? इनका स्रोत जो है वो तांबा का स्रोत यही तीन चारों हैं। इसमें आपको दैनिक आपको तांबा का आपका क्या उपयोग होता है? तो ये होता है साइटोक्रोम ऑक्सीडेज एंजाइम का जो सहघटक होता है ये क्या होता है? तांबा ही होता है, ठीक है। कमी के प्रभाव संयोजी ऊतक और रुधिर वाहिनियों की दुर्बलता होती है, ठीक है। इसके बाद आपका आता है मैग्नीज। मैग्नीज क्या होता है? मेवा, अनाज, हरी सब्जियां, चाय। इसमें क्या होता है? यूरिया संश्लेषण तथा फास्फेट के समूह में स्थानांतरण से संबंधित प्रतिक्रियाओं के कुछ एंजाइम के सहघटक होते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है? उपस्थि, अस्थि तथा संयोजी ऊतकों की वृद्धि में अनियमितता हो जाती है, ठीक है।
इसके बाद है प्रोटीन का संगठन। प्रोटीन के संगठन में आपको क्या बता सकते हैं, प्रोटीन में कार्बन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन जो होते हैं लगभग कितने प्रतिशत पाए जाते हैं। तो प्रोटीन के संगठन में आपका कार्बन जो होता है, कार्बन आपका सबसे ज़्यादा 50 से चौवन परसेंट पाया जाता है। आपके प्रोटीन में जो ऑक्सीजन होता है, ऑक्सीजन भी आपका 21 से 24 परसेंट पाया जाता है। नाइट्रोजन कितना पाया जाता है, 13 से 16 परसेंट नाइट्रोजन पाया जाता है। हाइड्रोजन लगभग 7 परसेंट आपका प्रोटीन में हाइड्रोजन पाया जाता है। इसमें एक और पाया जाता है सल्फर भी तत्व पाया जाता है। सल्फर आपका 0.2 से 7 परसेंट के बीच में पाया जाता है। ठीक है, तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। इस टॉपिक से अगर आपको कोई कंफ्यूजन होता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपने प्रश्न को पूछ सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको क्लास अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।